धंतरी जिले में तालाब में डूबने से दूबच्चियों की मौथ हो जाने का मामला सामने आया है दरसल या मामला अरजुनी थाना छेतर के ग्राम पिपर छेडी का है जहां बताय जा रहा है कि दिपाली यादव और ओमलता यादव दो बच्चिया तलाब में नहाने गए थी नहाने के दौरान दोनों बच्ची गहरे पानी में चली गए जिसके चलते तलाब में डूबने से 12 वर्षी दोनों बच्चीयों की मौत हो गए धमतरी से वैभव चौदरी के रिपोर्ट